और अनेक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछ नों कुछ उन्हों ने घवाया है जिन लोगों ने अपना जीवन खोया है यह बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से बिप परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई है उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्त के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं ले पाएंगे लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ है सरकार के लिए ये घटना त्यंत गंबीर है हर प्रकार की जाँच के निर्देश दिये गए हैं और जो भी दोशी पाये गाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो उसे बग्सा नहीं जाएगा मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशाशन के सभी अतिकारियों का जिन्होंने जिस त्वरा से इस परित्थिती में अपने पास जो भी समसादन थे लोकों की मदद करने का प्रयास किया भी यहां के नागरीकों का भी रुदय से अभिरंदन करता हूँ क्योंकि उन्होंने इस संकट की घड़ी में चाए बलड डोनेशन का काम हो तैरिस्क्य आपरेशन में मदद की बात हो जो भी उनसे बन पड़ता था बन करने का प्रयास किया है खास करके इस शेत्र के युवकों ने राद भर मेहनत की है मैं इस शेत्र के नागरीकों का भी आदर पुरुवक नमन करता हूँ कि उनके सयोग के कारण आपरेशन को तेजगती से आगे बढ़ा पाएं रेलवे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वबस्ता हैं रिस्क्य आपरेशन में आगे रिलीव के लिए और जल्द से जल्द ट्रैक रिस्टोर हो जातायात का काम तेजगती से फिर से आएं इन तीनों दुरुष्टी से सुभीचारी दुरुप से प्रयास आगे बढ़ाया हैं लेकिन एक दूप्ती घड़ी में मैं आज स्थान पर जाकर के सारी चीजों को देखकर के आया हूँ अस्पताल में भी जो खायल नागरीक से उनसे मैंने बात की है मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम सब को सक्ति दें कि हम जल्द से जल्द इस दुख की घड़ी से निकले मुझे पूरा विश्वास है लेकिन प्रगण लेकिन प्रगण